Hey guys this is Amun and you're watching the latest episode of Tech Swami और यहाँ पर Redmi Note 7 के launch के बात ना यार इतने सारे questions उट गए है लोग पूच भी रहे हैं हमने भी पूचा था वैसे यार सबसे पहले हमने देखा Redmi Note 7 ने यहाँ पर तहलका मचा दिया 48MP का कैमरा दे दिया वो भी सिरत 10,000 के price range में उसके बाद जब हमने यार हमको याद है snapdragon 660 इसमें दिया गया है और snapdragon 660 जो है वो तो यार सपोर्ट ही नहीं करता है हमारा 25MP के उपर कैमरा यहाँ पर 48MP का राज का है यह 48MP का कैमरा कैसे लगा दिया गया है क्या Xiaomi चिटिंग कर रहा है क्या हमको यह धोका दिया जा रहा है सिर्फ बताया जा रहा है बस बता दिया 48MP कैमरा है पर है तो है यह नहीं इसमें तो कुछ और ही मिल रहा है यहाँ हमें जूट बोलकर है किया जा रहा है ऐसा कुछ भी नहीं है Xiaomi आपको कोई जूट नहीं बोल रहा है यहाँ पर आपको 48MP का Samsung का GM1 Sensor देखने को मिल रहा है अब यह 48MP कैसे हो गया कैसे Snapdragon 660 यह सपोर्ट कर दिया उसके बारे में तो आपसे मैं एक detail में बात कर नहीं वाला हूँ पर आपको मैं बता दूँ चैनल के उपर एक चोट सा giveaway चल रहा है उसको अगर आभी तक आपने यहाँ पर पाटिस्पेट नहीं किया है अपनी एंट्री नहीं डालिये यह रहा लिंक जाओ पाट लो क्या बदा आपको वो giveaway जीत जाओ और आपको वो मिल जाए सर्प्राइज और आपका न्यू येर न्यू येर बन जाए और मज़े ही आजए चलो बात करते है रेड्मी नोट सेवन में 48 मेगा पिक्सल का क्या ताम जहाम है यार देखो 48 मेगा पिक्सल का कैमरा अब मैं आपको बताऊं ऐसा है कि आपको बोला जाए कि क्योंकि पीजा जो बड़े साइज में आपको लाला सोडा सा बढ़ जाएगा जबकि मश्रूम जितना बर्गर में था उतना ही पीजा के ऊपर डाला गया है तो आपका ध्यान है पर फिर भी पीजा के ऊपर जा रहा है क्योंकि साइस बड़ा हो गया यह ही कुछ काम बहुद्व होता है यहां जाद ही हो गया वहां जो छोड़ दो फासपूड को रहने देते हैं बहुत खराब होता है सिजड के लिए हम बातकर दें यहां पर एक्चल में हमें यहां पर इस प्राइस पोईंट पे जादा दर 12 में पिक्सल के देखने में को मिलते हैं अब 12 MP के केमरा जो काम कर सकते न उसी को थोड़ा सा तोर मडोर के यहां पर 48 MP बना दिया गया है और आपके सामने यहां पेश कर दिया गया है अब है कि या जब हमने देखा कि 12 MP पिक्सल का नहीं 48 मेगा पिक्सल का कैमरा में देखने हो जानि कि यहां पर गुमा फिरा कि अगर माँ बात करूं तो शौमी के रेडमी नोट 7 में आप यहां पर कर सकते हो कि 12 मेगा पिक्सल का कैमरा ही है पर उसको बताया जारा 48 मेगा पिक्सल का कैमरा पर ऐसा कैसे एक जो है कंपनी जूट कैसे बोल सकती है अब यहां पर जूट नहीं बोल रही है अब यह जो सामसंग का जी एंवन सेंसर है वह यहां पर 48 मेगा पिक्सल का कैमरा कैसे द इसी चीज्ड और आगर आपके पिक्सल चॉन पिक्सल को अगर बोलते हैं तो वज़ा से हम कर सकते हैं Megapixels को बढ़ा सकते हैं और पिक्सल बाइणिंग की तरव से हम थोड़ा सेंसर को बढ़ा करके दिखा सकते हैं और आपको यहां पर लालज़ दे सकते हैं कि रही यह 48 48 Megapixel का Camera अब यहां पर हुआ गया है यह 48 Megapixel का Camera यह आपको मिल रहा है 0.8 Micron के साथ अब इसको अगर हम आप एजियूम करोगी कि 12 Megapixel ले तो वो बन जाता है 1.6 Micron Pixel के साथ तो एक्च्वल में आपका जो यह पार कैमरा करने वाला है वो करने वाला है 12 megapixel की photo देने वाल है वो होगी 1.6 micron pixel के साथ खीची हुई पर actually यहाँ पर pixel mining की मदद से यहाँ पर आपको दिया गया है 48 megapixel का camera और यह 0.8 microns पर shift हो गया है तो ऐसा कुछ किया गया है actual में 12 megapixel 1.6 micron के साथ है यहाँ पर actually इसी मदद से आपकी जो है वो low light photography काफी बढ़िया करती जाएगी अब यहाँ पर actually ऐसा अगर आपको sensor यूज करना है तो आपको aperture भी काफी बढ़िया देना पड़ता है तो यहाँ पर Xiaomi ने F1.8 भी यूज कर दिया है अब यह ऐसा किया है तो obviously low light photos हमें काफी अच्छी देखेंगो मिलेगी तो घुमा फिर आगे यार मैं आपको बहुत जाला heavy वाली मनलब feeling नहीं देने वाला या या बंदे क्या बोल गया मलब टेक वाली कौन-कौन सी भाशा बोल गया समझी नहीं सिंवल चीज एक पिक्सल इहां पर चार पिक्सल मिलके एक चीज मना देते एक पिक्सल बना अजितल कि के BRA पिक्सल के साथ ज़ो सबगnant करें चैर्टीर्फ मैं कोकि उप और चार फोन मे चाहीं कर ऑने वाली है देख अड़ियेचा है ओ conscious चाहे है चाहे 40 हो, चाहे 100 हो, चाहे 5 Megapixel कैमरा, हमारा जो कैमरा है न हमारी फोटो जो है वो घजब की हीचे, और मैं उमीद कर रहा हूँ कि Xiaomi ने ये जो sensor लगा है वो घजब की फोटो खीचेगा, अब यहाँ पर यह truly 48 Megapixel का कैमरा नहीं है, यह आपको समझ लग गई, पर यहाँ पर क्योंकि उसमें यार जो sensor यूज किया गया है, जाएगा अब वो होगा Sony का IMX586, अब यह support करता है हमारा यहाँ पर 48 Megapixel का यहाँ पर यह जो है camera, और यह capable है इतना जादा resolution देने का, और वहाँ पर जो processor हमें देखने को मिल सकता है, वो मिल सकता है Snapdragon 675, और यह यह support करता है 48 Meg Megapixel की photo, और इवन कि यार इस price point में आपको बता दू, Snapdragon 710 भी इसको यहाँ पर support नहीं करता है, तो मेरे को पूरा-पूरा डाउट है, Note 7 Pro में हमे Snapdragon 675 देखने को पल सकता है, शायद इंडिया में ही है पहला phone हो, इस processor के साथ, अब छोटी सी बात आपको बता हूँ, यहाँ प 25 Megapixel तक की यहाँ पर photo process कर सकता है, आपका Snapdragon 660, अब यह जो Xiaomi Redmi Note 7 है, इसकी जो यहाँ पर pixel binding की साथ photo निकलेगी, वो 12 Megapixel की photo निकालेगा, और यह 12 Megapixel की photo जो निकलेगी, copy अच्छे ही निकलेगी, और Snapdragon 660 इसको support कर सकता है, तो गुमा फिरा के Xiaomi ने कुछ गलत नहीं किया, अगर अब यह भी आपके दिमाग में कुछ confusion है, नीचे comment करके मेरे को बताना कि ऐसे कैसे हो गया, पर आज के time में मेरे को एक चीज आप नीचे comment section में ज़रूर बताना, 48 Megapixel का यह जो camera लगाए गया उसकी need है, या फिर नहीं है, क्योंकि पहले हम camera काफी अच्छा कमाल कर र बिलती रहेंगी, मिलता हूँ मैं हूँ मना आप देख रहेंगे, तक स्वामी देख वी वाचिंग एंड मिलता है, एंड अप्र आपने चाने वालों करे खिक है याल, की स्माली एन ओल्वेस, टेक गाइस, बाबाए